Hello friends, welcome to my channel back to the basics. दोस्तों, हमारे चैनल का टारगेट है to crack UPSC examination without fear. और आइए इस डर को भगाने के लिए हम लोग Geography से रिलेटेड MCQ सॉल्व करेंगे। दोस्तों, मेरा नाम है आनंद मोहन और हमारा आज का टॉपिक है ड्रेनेज। इसमें हम लोग रिवर्स, उनके ओरिजिन, उनके ट्रिब्यूटरीज, रिवर पैटर्न, इनके बारे में बात करेंगे और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे दोस्तों। तो आइए फटाफट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। Consider the following statements regarding rivers. नदियों के बारे में ये स्टेटमेंट्स दिया हुआ है। इसमें से पहला है कि peninsular rivers have greater drainage basins due to their fixed course. ठीक है दोस्तों, ये स्टेटमेंट तो आपको पता ही कि गलत है। आपको पता है कि ड्रेनेज बेसिन यानी वो टोटल एरिया जहां रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरी जो है जिसको कवर करती है। ठीक है, तो ये जो है पेनिनसुलर रिवर्स के पास ग्रेटर बेसिन नहीं है, ये जो हिमालयन रिवर्स है उसका बेसिन बड़ा है दोस्तों। तो पहला आपका गलत है। दूसरा देखिए, Himalayan rivers exhibit a single drainage pattern throughout their course. दोस्तों ये भी स्टेटमेंट एक्चुअली क्या है आपका गलत है। हिमालयन रिवर्स जो है वो शुरुआत में एंटीसीडेंट है, फिर वो कॉन्सिक्वेंट है, एंड एंड में वो फिर आपका मिएंडर्स वगैरह फॉर्म करते हैं, तो डेंड्राइटिक है। ठीक है, तो सिंगल ड्रेनेज पैटर्न नहीं है। अब बाकी एंटीसीडेंट आपको पता होगा। देखिए, शिवालिक बनने से पहले जो रिवर्स का ओरिजिन है उनको एंटीसीडेंट बोलते हैं, जो शिवालिक बनने के बाद भी उसी पाथ में आगे बढ़ते रह गए, यानी शिवालिक माउंटेन जब बना तो वो उसको काट करके आगे बढ़ते गए, अपना रास्ता बना लिया, उनको एंटीसीडेंट बोलते हैं। तो हिम, जो हिमालयन रिवर्स हैं in the beginning they are antecedent, फिर वो कॉन्सिक्वेंट है और फिर डेंड्राइटिक है। कॉन्सिक्वेंट जो रिवर बोलते हैं उसको बोलते हैं जो एक फिक्स्ड स्लोप पर आगे आगे बढ़ता रहता है। ठीक है, और डेंड्राइटिक इस तरह का होता है दोस्तों, जैसा आपका न्यूरॉन का शेप होता है ना, इस तरह का ट्री की ब्रांचेज जैसा, उसको पैटर्न को डेंड्राइटिक बोलते हैं। बट उससे मतलब नहीं है। कॉन्सिक्वेंट समझ लीजिए कि जितनी भी पेनिनसुलर रिवर्स हैं वो ओनली कॉन्सिक्वेंट है। कॉन्सिक्वेंट का मतलब एक फिक्स्ड स्लोप को फॉलो करना है। फिलहाल यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। देखिए, हिमालयन रिवर सिस्टम जो है वो पहले एंटीसीडेंट है, फिर कॉन्सिक्वेंट है, फिर डेंड्राइटिक है। ये ध्यान में रखिएगा, सिंगल पैटर्न को वो लोग फॉलो नहीं करती हैं। आइए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू है, consider the following events: Malda gap, upliftment of Potwar plateau, upliftment of western Himalaya, emergent western coast.
बोल रहा है which of the events are responsible for the evolution of present day Himalayan rivers. दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि जब सबसे पहले एक रिवर फ्लो करती थी वेस्ट में आसाम या अरुणाचल से लेकर के ईस्ट में पंजाब तक, ठीक है, आगे पाकिस्तान तक वाले एरिया को कवर करती होगी और अरेबियन सी में खुद को ड्रेन करती थी, ठीक है। ये रिवर बेसिकली कॉम्बिनेशन था इंडस, ब्रह्मपुत्र और गंगा, तीनों का ही ये कॉम्बिनेशन था दोस्तों, और इसका नेम था इंडो ब्रह्मा, इंडो ब्रह्मा या फिर शिवालिक। इस नदी का नाम था शिवालिक, बाद में एक माउंटेन आया जिसको शिवालिक बोला जाता है। एनीवेज, तो गंगा, इंडो ब्रह्मा और, ए, गंगा, ब्रह्मपुत्र और इंडस तीनों से मिला हुआ था ये, ठीक है, और इसको इंडो ब्रह्मा या फिर शिवालिक बोलते थे। लेकिन ये पुराना पैटर्न है। प्रेजेंट पैटर्न क्या है? प्रेजेंट पैटर्न ये है कि इधर फ्लो करती है इस तरह से इंडस, इसी के आसपास से इस तरह से ब्रह्मपुत्र आती है, ये आपका नामचा बरुआ में ये इन, इंडिया की तरफ घूम जाती है और फिर ये इधर बांग्लादेश में चली जाती है। फिर यहाँ से कहीं आसपास से आपका ये गंगोत्री ग्लेशियर के आसपास से गंगा आती है और ये भी बांग्लादेश में इस तरह से चली जाती है, ठीक है। तो ये जो पैटर्न है ये कैसे आया? तो इसका सबसे पहला रीजन है माल्डा गैप। माल्डा गैप है आपका छोटा नागपुर प्लेटू और मेघालयन प्लेटू के बीच का जो एरिया है वो खाली हो गया। इसी एरिया में देखिए ये गंगा जा रही है और इधर से ये ब्रह्मपुत्र इसी एरिया में घूम जा रही है। ये ब्रह्मपुत्र ऐसे डायरेक्ट ना जा करके, पहले ये ऐसे जाती, ठीक है, लेकिन इधर ना जा करके ये इधर झुक गई, ठीक है। दूसरा बात, गंगा यहाँ से ओरिजिन हुई तो गंगा भी, गंगा यहाँ से ओरिजिन हो रही कहीं पर, तो ये भी इधर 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 फ्लो करती, लेकिन इधर इधर फ्लो ना, ना नहीं कर पाई क्योंकि यहाँ का जो एरिया है जिसको कि हम लोग पोटवार प्लेटू बोलते हैं या दिल्ली रिज भी बोलते हैं, ये थोड़ा ऊपर उठ गया दोस्तों, तो ये नदी इधर ना जाने के बजाय इधर आने लग गई, ठीक है। तो ये भी रीजन है, माल्डा गैप भी इसका रीजन है, अपलिफ्टमेंट ऑफ पोटवार प्लेटू भी रीजन है, अपलिफ्टमेंट ऑफ वेस्टर्न हिमालय भी इसका रीजन है, लेकिन इमर्जेंट वेस्टर्न कोस्ट नहीं है दोस्तों। वेस्टर्न कोस्ट सबसे पहली बात तो ये जान लीजिए कि वो सबमर्जेंट है, तो फोर्थ तो इसका रीजन होगा ही नहीं, फोर्थ अपने आप ही में इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। तो टू का राइट आंसर क्या हो गया दोस्तों आपका option number B, one two and three. इस इंफॉर्मेशन को एकदम याद कर लीजिए, तो देख लीजिए। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। Consider the following statements regarding the Indus river system. तो इंडस रिवर सिस्टम के बारे में स्टेटमेंट पूछा जा रहा है आपसे। तो पहला है Jhelum river finds its origin in India itself. तो आपको पता होना चाहिए कि झेलम जो है वो वेरीनाग में इस, इसकी ये ओरिजिनेट होता है दोस्तों, ठीक है। ये पीर पंजाल रेंज का पार्ट है।
ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट एक्चुअली करेक्ट है। फिर देखिए दूसरा देखिए, Ravi river finds its origin in Hima-, Himachal Pradesh. तो दोस्तों ये जो है आपका रोहतांग पास जहाँ कुल्लू हिल से वहीं से ओरिजिनेट होता है, तो ये हिमाचल प्रदेश में ही है। तो सेकेंड स्टेटमेंट भी क्या है आपका ट्रू है। थर्ड देखिए, Indus drains the UTs of Jammu Kashmir and Ladakh. देखिए लद्दाख से होते हुए तो ये जाता ही है, इस तरह से जाता है, और फिर ये गिलगित बाल्टिस्तान में एंटर करता है। गिलगित बाल्टिस्तान जम्मू एंड कश्मीर का पार्ट है और जम्मू कश्मीर इंडिया का पार्ट है। ठीक है, तो हाँ बिल्कुल सही बात है। तो थर्ड का राइट आंसर क्या हो गया, option number D, all of the above. Indus origin कहाँ से होता है दोस्तों? इंडस ओरिजिन होता है तिब्बत से, मानसरोवर लेक के आसपास से। देखिए मानसरोवर लेक से इसका ओरिजिन होता है। तिब्बत में इसको हम लोग बोलते हैं सिंघी खम्बन। तिब्बत में इंडस को क्या बोलते हैं? सिंघी खम्बन, यानी लायंस माउथ। ठीक है, बाकी ये गिलगित बाल्टिस्तान में एंटर करता है। तो आपका आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं। पहला बोल रहा है कि Joshimath is associated with the river Bhagirathi. ठीक है, देखिए गंगा का कुछ आप सिस्टम समझ लीजिए। ये है गंगोत्री ग्लेशियर, गंगोत्री ग्लेशियर, और यहाँ से रिवर निकली है भागीरथी। पहला तो गलत ही हो गया। ठीक है, और यहाँ पर है आपका बद्रीनाथ, और यहाँ से रिवर ओरिजिनेट होती है अलकनंदा। कौन सी रिवर है ये? अलकनंदा है ये। ठीक है, फिर अलकनंदा में थोड़े दूर दूर पर ये देखिए अलकनंदा का ओरिजिन है बद्रीनाथ से, अलकनंदा में थोड़े दूर पर मिलेगी आपकी धौली गंगा। धौली गंगा जहां मिलेगी उसको बोलेंगे जोशीमठ। ठीक है, या फिर विष्णु प्रयाग, तो जोशीमठ या फिर विष्णु प्रयाग दोनों बोल सकते हैं हम लोग। फिर उसके बाद इसमें मिलेगी पिंडर गंगा, पिंडर रिवर मिलेगी या पिंडर गंगा। पिंडर जहां पर मिलेगी उसको बोलेंगे कर्णप्रयाग। ठीक है, उसके बाद आपका इसमें मिलेगी मंदाकिनी। देखिए ये इधर से भी मिल सकती है, इधर से भी मिल सकती है, उतना नहीं, आप ये ऑर्डर बस याद रखिए किस ऑर्डर मिल रही है। सबसे पहले आपका गंगोत्री ग्लेशियर से निकली भागीरथी, ठीक है, फिर आपका बद्रीनाथ से निकली अलकनंदा, अलकनंदा में सबसे पहले मिली धौली गंगा, फिर मिली पिंडर गंगा, और फिर मिली आपकी मंदाकिनी। ठीक है, मंदाकिनी जहां पर मिलेगी उसको बोलेंगे रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग। ठीक है, तो याद रखिए धौली गंगा जहाँ पर मिल रही है, धौली गंगा का ही एक नाम विष्णु गंगा भी है। धौली गंगा जहाँ पर मिलेगी उसको जोशीमठ भी बोलेंगे, विष्णु प्रयाग भी बोलेंगे। एकदम याद रख लीजिए दोस्तों, एकदम हंड्रेड परसेंट याद रख लीजिए। I know it is difficult to remember but still remember it, ठीक है, और कोई ऑप्शन नहीं है। दो चार बार उसको, इसको मैप खुद से बनाइए, ठीक है, और पूरा पूरा नाम लिखिए। मैं तो ऐसे बड़े वाले पेन से लिख रहा हूँ तो पूरा नहीं लिख पा रहा हूँ। विष्णु प्रयाग या फिर जोशीमठ, किस कहाँ पर, जहाँ धौली गंगा मिलेगी वहाँ पर। धौली गंगा का एक और नाम है विष्णु गंगा, बस ऐसे याद रख लीजिए। फिर पिंडर गंगा, पिंडर गंगा मिलेगी कर्णप्रयाग पर, ठीक है। फिर मिलेगी मंदाकिनी, मंदाकिनी मिलेगी रुद्रप्रयाग पर, ठीक है। और मंदाकिनी का ही एक और नाम काली गंगा भी है। ये सारा इंफॉर्मेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ऐसा कुछ भी इसमें नहीं है कि जो नॉट इंपॉर्टेंट है। फिर अलकनंदा, और ये रिवर को अलकनंदा ही कहते रहेंगे, इसमें जो भी नदी मिलते जाएगी लेकिन इसको अलकनंदा ही कहेंगे। अलकनंदा और भागीरथी मिलेगी आखिरकार आपका देवप्रयाग पर, ठीक है, और इसके आगे इसको गंगा बोलेंगे, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट तो हो गया आपका इनकरेक्ट। फिर देखिए, the length of Ganga is least in the state of Uttarakhand. वैसे देखिए ऐसा कहा जाता है, ठीक है, स्टेटमेंट सही है, बट uh, सही होते हुए भी ये गलत है दोस्तों, क्योंकि लीस्ट जो डिस्टेंस कवर करती है वो झारखंड में कवर करती है। वैसे इसको एक बार मिला लीजिएगा, इस स्टेटमेंट को करेक्ट मान लीजिए फिलहाल के लिए, but just check it in the internet कि ये क्या सही है नहीं है। बट मुझे ऐसा लगता है कि ये झारखंड में सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कवर करती है, बट उसका क्या रीज़न है कि ये झारखंड में नहीं मान रहा है, वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। फिर थर्ड देखिए, the Ganga river system is entirely composed of rivers of Himalayan origin. ये गलत बात है दोस्तों, आपको पता है कि जो यमुना नदी है, ठीक है, यमुना गंगा की एक ट्रिब्यूटरी है, और यमुना में बहुत सारी नदी मिलती है, जैसे चंबल, सिंध, बेत, चंबल, सिंध, बेतवा, केन, ये सारे रिवर्स मिलती है, और ये सारे पेनिनसुलर ओरिजिन के। तो थर्ड स्टेटमेंट तो क्या हो गया आपका, इनकरेक्ट हो गया। देखिए राइट आंसर यहाँ पर क्या हो गया आपका, option number B two only, वो भी अगर हम लोग इस इंफॉर्मेशन को क्रॉस चेक कर लें तो, ठीक है। फोर्थ का B two only is the right answer, but just check it कि झारखंड में इसका फ्लो कितना लंबा है, क्योंकि झारखंड का ये मैप हो गया आपका लगभग इस तरह का झारखंड का मैप है, और यहाँ पर है राजमहल, ठीक है, और साहिबगंज डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर है, यहीं से आपका गंगा नदी थोड़ी सी पार होती है, ठीक है। तो जस्ट चेक इट, मैंने मुझे डिस्टेंस एग्जैक्टली पता नहीं है। आइए दोस्तों, यहाँ पर नदियाँ दी हुई हैं और यहाँ पर उनके सोर्सेस की बात की जा रही है, ठीक है। तो जैसे पहला है अलकनंदा, अलकनंदा सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है, बिल्कुल सही बात है। अलकनंदा के बारे में मैंने अभी आपको क्या बताया था कि अलकनंदा निकलती है बद्रीनाथ में, तो ये सतोपंथ ग्लेशियर कहाँ पर हो गया आपका, बद्रीनाथ में हो गया।
फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है। यमुना बंदर पूंछ से निकलती है यमुनोत्री ग्लेशियर से, second is also right. Son नदी जो है दोस्तों वो निकलती अमरकंटक प्लेटू, प्लेटू से, ठीक है, तो थर्ड इज रॉन्ग। फिर कोसी नदी जो है, कोसी यहाँ धौलागिरी से नहीं निकलती है, कोसी जो है ओरिजिनेट करती है तिब्बत से, ठीक है, तो फोर्थ इज ऑल्सो रॉन्ग। तो राइट आंसर क्या हो गया आपका फिफ्थ का option number C, one and two only. All the all rivers, उनकी ट्रिब्यूटरीज, सबके जो सोर्सेस हैं कहाँ कहाँ से ओरिजिन होती है, ये आपको पता होना ही चाहिए, there is no other way around. तो देख लीजिए, देखिए which of the following national parks are in the vicinity of Brahmaputra. फिर से देख लीजिए ब्रह्मपुत्रा कहाँ से निकलती है, ब्रह्मपुत्रा निकलती है मानसरोवर राकास लेक से तिब्बत में, फिर ये ऐसे फ्लो करती है, ठीक है। फिर ये नामचा बरुआ में, ठीक है, इधर एक टाउन है अरुणाचल का जिसका नाम है सदिया, सदिया के पास से ये इंडिया में ऐसे एंटर करती है और फिर ये इस डायरेक्शन में आपका फ्लो करना शुरू कर देती है, ठीक है। जब ये तिब्बत में रहती है इसका नाम है सैंगपो। सदिया के पास से ऐसे जब ये इंटर करती है तो फिर इसको हम लोग सियांग या दिहांग बोलते हैं, ठीक है, सियांग या दिहांग बोलते हैं। फिर इसमें नदियां मिलती हैं दिबांग और लोहित, दिबांग और लोहित के मिलने के बाद इसको ब्रह्मपुत्रा बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। और फिर ये धीरे से इधर चली जाती है आपका बांग्लादेश में। बांग्लादेश में इस नदी को हम लोग बोलते हैं जमुना। जमुना कब बोलते हैं? जब इसमें एक और नदी आकर के मिलती है जिसका नाम है तीस्ता, ठीक है। फिर ये जमुना जो कि ब्रह्मपुत्रा का ही नाम है, जमुना, यमुना नहीं, वाई से यमुना नहीं, जे से जमुना, ठीक है। जमुना में एक और नदी मिलती है पद्मा, ठीक है। पद्मा जो कि एक तरीके से समझ लीजिए कि गंगा का ही एक पार्ट है, गंगा का दो तीन पार्ट हो जाते हैं, एक पार्ट इंडिया में फ्लो होते हुए जाती है जिसको हुगली बोलते हैं, फिर एक मेघना, पद्मा, ये सब पार्ट जो है वो बांग्लादेश में चली जाती है। तो ये पद्मा भी इसमें मिलती है, ठीक है। तो पद्मा और जमुना ये सब मिलती है, फिर लास्ट में बे ऑफ बंगाल में ये ड्रेन आउट कर देती है। बस ये बात आपको पहले इसका जानना है, उसके बाद इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं सुबनसिरी, ठीक है, लोहित, दिहिंग, बूढ़ी दिहिंग, इन सब टाइप के आपको ये याद रखने हैं। दूसरा आपको पता रखना चाहिए कि कौन-कौन से नेशनल पार्क्स इसके आसपास है, जैसे काजीरंगा और पोबितोरा इसके पास में है। जैसे इधर है आपका, एग्जैक्टली मुझे ये लॉन्गिट्यूड तो नहीं पता है, बट काजीरंगा पोबितोरा इधर इसके पास में है। और जो नामेरी है दोस्तों, नामेरी थोड़ा दूर में है, ठीक है, नामेरी थोड़ा दूर में है। और नामेरी है एक टाइगर रिजर्व है पखुई, पकुई टाइगर रिजर्व या फिर जिसको पक्के टाइगर रिजर्व बोलते हैं अरुणाचल में, ये उसके पास में है। हालांकि ये है असम में, बट उससे लगभग ये बाउंड्री शेयर करती है। तो ये याद रखिएगा कि नामेरी इज नॉट नियर काजी ये, अ, Brahmaputra, but Kaziranga and Pobitora wildlife sanctuary are near, uh, near Brahmaputra, और दोनों ही के दोनों फेमस हैं for the one horn rhino. तो सिक्स्थ का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों आपका option number A, 1 and 2 only. देख लीजिए। आई क्वेश्चन नंबर सेवेंथ देखते हैं। Consider the following statements regarding catchment area and drainage basin. ठीक है, कैचमेंट एरिया उसको बोलते हैं जहां से नदियां सारा अपना पानी कलेक्ट करती हैं, जैसे बारिश से या, अ, ग्लेशियर से, तो वो कैचमेंट एरिया हो गया। ड्रेनेज एरिया वो हो गया जहां पर नदी और उसकी ट्रिब्यूटरीज, नदी प्लस ट्रिब्यूटरीज मिल करके जितने एरिया को कवर करती है उसको ड्रेनेज बेसिन बोलते हैं। ठीक है, तो पहला देखिए catchment area of a river, river is located near the source of the river, very right, क्योंकि वहां से ये पानी कलेक्ट करते हैं। फिर देखिए drainage basin of a river is found by the main stream excluding the tributaries, नहीं दोस्तों एक्सक्लूडिंग द ट्रिब्यूटरीज नहीं, इंक्लूडिंग द ट्रिब्यूटरीज। नदी यानी रिवर और उनकी ट्रिब्यूटरीज मिल करके जितने एरिया को ड्रेन करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं ड्रेनेज बेसिन। तो बी इसका इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया, तो और इनकरेक्ट ही पूछ रहा है, तो राइट आंसर हो गया हमारा B, 2 only. कैचमेंट एरिया का सही डेफिनेशन लिखा हुआ है, catchment area of a river is located near the source of the river. तो देख लीजिए, देखिए consider the following rivers Sindh, Son, Mayurakshi, Ken, इनको वेस्ट टू ईस्ट अरेंज करना है दोस्तों, यानी इस डायरेक्शन में इसको अरेंज करना है, वेस्ट इधर हो गया ईस्ट। ठीक है, तो चलिए मैं आपको कुछ कुछ चीज़ें बताता हूँ। जैसे ये हो गई आपकी गंगा नदी, ठीक है, गंगा के पास से ही, बगल से ही निकलती है यमुना और इसके पैरेलल जाती है, और ये इसके प्रयागराज के आसपास में, प्रयागराज में ही इनफैक्ट ये इससे मिल जाती है। ये है यमुना और ये है गंगा। गंगा की ट्रिब्यूटरीज है चंबल, सिंध, बेतवा, केन, इसी ऑर्डर में है, चंबल, सिंध, बेतवा, केन, चंबल, सिंध, बेतवा, केन। ठीक है, तो सबसे पहले देख लीजिए, सबसे पहले कौन आएगा, सिंध आएगा और फिर केन आएगा। सबसे पहले सिंध और फिर केन, क्योंकि बेतवा चंबल तो यहाँ है नहीं, तो सबसे पहले आएगा सिंध फिर केन। फिर प्रयागराज के बाद आगे चल करके इससे गंगा से मिलती है सोन। सोन का ओरिजिन है अमरकंटक प्लेट्यू, ये एमपी में है कहीं ना कहीं, और वहां से ये निकल करके आता है और इससे मिलता है। ठीक है, तो सिंध, केन, और सोन, ये हमारा एक बन गया। उसके बाद मयूराक्षी नदी आपकी ये निकलती है झारखंड में, झारखंड में देवघर, आपको पता होगा जहां वैद्यनाथ धाम है, देवघर के त्रिकूट हिल्स में, वहां से मयूराक्षी नदी का ओरिजिन है, ठीक है। ये आपको नहीं पता होगा क्योंकि मैं झारखंड से हूँ इसलिए मुझे ये ज़्यादा पता है, बट हाँ आपको ये ध्यान रखना कि मयूराक्षी कहीं ना कहीं झारखंड से निकलती है, झारखंड में देवघर से त्रिकूट नाम की हिल से, तो वो जो है त्रिकूट नाम के हिल से ये निकलती है आपकी मयूराक्षी नदी, तो वो इसके भी इधर हो गई। तो आपका राइट ऑर्डर हो गया सिंध, केन, सोन और मयूराक्षी। Sindh, Ken, Son, Mayurakshi, one four two three, one four two three is the right answer. Right answer हो गया एट का B, one four two three. एकदम इन मैप्स को आप ध्यान में रखने की कोशिश करेंगे, सारे के सारे जो नदियां हैं वो किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, कहाँ से निकलती हैं, कहाँ जा करके मिलती हैं। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखते हैं। Consider the following statements regarding drainage systems. तो Drainage Systems के रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स पूछा जा रहा है। तो पहला है कि antecedent streams maintain their course despite the upliftment of the surrounding surface. मैंने आपको पहले ही बता दिया कि एंटीसीडेंट स्ट्रीम्स क्या बोलती हैं कि अगर ये नदी ऐसे फ्लो कर रही है, ठीक है, ये ऐसे इसके लिए रास्ता बना हुआ था, बीच में कोई एक पहाड़ निकल गया, पहाड़ निकल गया मतलब ये एक दो मिनट की बात नहीं है, ये सालों साल में ये पहाड़ निकलेगा। जैसे शिवालिक जो है वो गंगा रिवर सिस्टम के ओरिजिन के बाद अपलिफ्ट हुआ है, ठीक है, बट स्टिल जो है नदी किसी तरह से उसको काट काट के काट काट के अपना रास्ता बना लेती है, तो उसी को हम लोग बोलते हैं एंटीसीडेंट स्ट्रीम्स, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट तो करेक्ट है। दूसरा देखिए, consequent streams flow according to the slope of the adjoining surface, ये भी बिल्कुल सही है। कॉन्जिक्वेंट स्ट्रीम्स ये सब कुछ नहीं करती है, जैसा उसको रास्ता मिला उसी रास्ते पर ही वो चलती है, ठीक है। तो नाइन्थ का राइट आंसर क्या हो गया आपका, ऑप्शन नंबर सी। बस इतना ध्यान रखिए कि एंटीसीडेंट स्ट्रीम्स जो है वो अपने ही बनाए हुए रास्ते पर चलती हैं, चाहे सामने कुछ भी आ जाए। कॉन्जिक्वेंट स्ट्रीम्स उनको कहते हैं जिनको जैसा रास्ता मिला, जैसा उनको स्लोप मिला, उसके अकॉर्डिंग वो फ्लो करती हैं। सिंपल सी बात है। नाइन्थ का ऑप्शन हो गया C is the right answer. देखिए यहाँ पर कुछ नदियाँ दी हुई हैं और यहाँ पर उनके ओरिजिन के विषय में पूछा जा रहा है। जैसे पहला है महानदी। महानदी का ओरिजिन लिख रहा है उड़ीसा। देखिए लोग इसको गलत कर देंगे, महानदी उड़ीसा में ही फ्लो कर दिए तो लोग बोले हाँ उड़ीसा उड़ीसा। महानदी का जो ओरिजिन है वो है छत्तीसगढ़ में दंडकारण्य जो फॉरेस्ट है, दंडकारण्य forest in Chhattisgarh, ठीक है। वहाँ पर ये एक प्लेस है जिसका नाम है सिहावा, वहीं से ये ओरिजिन होती है महानदी, ठीक है। तो पहला तो आपका हो गया गलत। फिर आप दूसरे पर आइए, कावेरी पर आइए। कावेरी देखिए दोस्तों, ये निकलती है केरला से नहीं, ये निकलती है ताल कावेरी से। कावेरी निकलती है ताल कावेरी से, ठीक है। कुर्ग डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका में, कुर्ग कर्नाटका, एकदम याद रखना है आपको, ठीक है। तापी गुजरात से नहीं निकलती दोस्तों, तापी निकलती है बैतूल, बैतूल डिस्ट्रिक्ट एमपी से। और कृष्णा भी कर्नाटका से निकल, नहीं निकलती है, कृष्णा निकलती है आपकी महाबलेश्वर से दोस्तों, महाबलेश्वर जो कि महाराष्ट्र में है। कृष्णा कहाँ से निकलती है? महाबलेश्वर महाराष्ट्र। महानदी निकलती है सिहावा छत्तीसगढ़ दंड दंड अरण्यक फॉरेस्ट से, ठीक है। जो रामायण का अरण्य कांड है ना, वो इसी के ऊपर लिखा गया है, ठीक है। फिर कावेरी निकलती है ताल कावेरी कुर्ग डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका से, तापी निकलती है बैतूल डिस्ट्रिक्ट एमपी से, कृष्णा निकलती है महाबलेश्वर महाराष्ट्र से। तो ये सारे के सारे आपके इनकरेक्ट हैं। टेंथ का राइट आंसर हो गया option number D, none of the above. सब याद कर लीजिए, जो जो मैंने बताया एकदम उसको याद कर लेना आपको। देखिए यहाँ इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा जा रहा है रिगार्डिंग सम रिवर्स, ठीक है। तो देखते हैं पहला क्या है, Vamsadhara is a west flowing river forming an estuary. देखिए आपको जनरली पता होना चाहिए कि जो वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स होती हैं वो हमारे यहाँ एस्टुअरी बनाती हैं, और जो ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स होती हैं वो बनाती हैं डेल्टा। इसके बहुत सारे रीजन है, वो आगे किसी न किसी क्वेश्चन में आ जाएंगे, तो उसको छोड़ दीजिए फिलहाल। लेकिन वंशधारा के बारे में बोल रहा है कि ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है जो कि एस्टुअरी बनाती है। लेकिन दोस्तों आपको इंडिया का एक ये याद रख लीजिए, एक इंडिया का मैप याद रख लीजिए, छोटा सा बनाते हैं, ठीक है। अब देखिए आप इंडिया का मैप में ये देखिए, ये इंडिया का ड्रेनेज डिवाइड है, ठीक है। इस तरह से कुछ इसका ड्रेनेज डिवाइड है, रफली बनाया हो, ठीक है। इस ड्रेनेज डिवाइड के इधर तो जो भी नदी आएगी वो इधर ही जाएगी, यानी बे ऑफ बंगाल में ही जाएगी, हमेशा याद रखिएगा। और इस ड्रेनेज डिवाइड के जो बस इधर ओरिजिन होगी उन्हीं का आ, वही आपकी वेस्ट फ्लो करेंगी, ठीक है। तो अब ये याद रखना है आपको बस कि वंशधारा जो नदी है उसका ओरिजिन होता है उड़ीसा में, तो उड़ीसा में जो नदी ओरिजिनेट हो रही है वो आपकी वेस्ट फ्लोइंग नहीं होगी, वो क्या होगी, ईस्ट फ्लोइंग होगी, क्योंकि उड़ीसा बिल्कुल आपके इधर आ गया ना, इस रीजन में आ गया। ये ड्रेनेज डिवाइड है, ड्रेनेज डिवाइड के इधर आ गया, ठीक है। तो पहला तो आपका हो गया गलत। फिर देखिए Andhra Pradesh, Karnataka, Kerala forms the drainage basin of Pennar river. तो दोस्तों जो पेन्नार रिवर है वो ओरिजिनेट होती है कर्नाटका में और कर्नाटका के बाद ये आंध्रा में फ्लो करती है। सीधी सी बात है, ये इसको केरला में जाने का कोई मौका ही नहीं मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों ही स्टेटमेंट क्या हो गया आपके, इनकरेक्ट हो गया, ठीक है, दोनों स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गए। तो राइट आंसर हो गया आपका, इनकरेक्ट पूछा जा रहा है इसलिए राइट आंसर हो गया C, both one and two. जो आपकी ये नदी है, है पेन्नर रिवर, ये ओरिजिन होती है नंदी हिल्स कर्नाटका में, नंदी हिल्स कर्नाटका में ये ओरिजिनेट होती है। कौन? पेन्नर रिवर, ठीक है। तो देख लीजिए, एक क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ देखते हैं दोस्तों। Consider the following statements regarding Himalayan rivers and Harike wetland. तो पहला देखिए, the discharge of Himalayan rivers is constant throughout the year. देखिए एक बात तो फिक्स है कि हिमालयन रिवर्स जो है वो पेरेनियल रिवर है, तो साल भर वो डिस्चार्ज करती हैं, पर क्या डिस्चार्ज उनका साल भर कांस्टेंट होता है? तो नहीं दोस्तों, ऑब्वियस बात है समर में उनका भी डिस्चार्ज थोड़ा सा बढ़ जाता है, तो ग्लेशियर तेजी से पिघलती है प्लस रेनफॉल होता है, तो डिस्चार्ज उनका समर में अधिक होता है। तो constant discharge throughout the year ये पॉसिबल नहीं है, चाहे वो आपकी हिमालयन रिवर्स हो या पेनिनसुलर रिवर्स हो, ठीक है। हाँ ये बात सच है कि ये पेरेनियल है तो सालों भर इनका डिस्चार्ज होता है, but it is not constant. फिर देखिए Harike wetland is situated at the confluence of Sutlej and Beas, बिल्कुल सही बात है। सतलुज और बियास जहां पर मिलती हैं पंजाब में, वहां पर एक मैन मेड वेटलैंड है जिसको बोलते हैं हरिके वेटलैंड, और ये एक रामसार साइट भी है। रामसार साइट क्या होता है नहीं होता है ये आप जरूर पढ़िएगा। तो ट्वेल्थ का राइट आंसर क्या होगा? Option number B, two only. Correct ही पूछ रहा था ना, हाँ करेक्ट ही पूछ रहा था। आइए दोस्तों यहाँ पर पूछ रहा है कि यमुना का इनमें से कौन कौन सा जो है ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। तो एक बात तो पहले काट दीजिए, सोन जो है यमुना की ट्रिब्यूटरी नहीं है, तो फिफ्थ वाले ऑप्शन को कट कर दीजिए दोस्तों, ठीक है। और देखिए चंबल, सिंध, बेतवा, केन उसकी ट्रिब्यूटरी है, तो सिंध, सिंध इसकी ट्रिब्यूटरी एक है, बट फोर्थ तो दोनों में ही है। अब हम लोग को काटना होगा कि टू भी इसकी एक ट्रिब्यूटरी है दोस्तों, यानी रिंद, ठीक है, रिंद भी इसकी एक ट्रिब्यूटरी है, तो रिंद और सिंध इसकी एक ट्रिब्यूटरी है। लेकिन जो रैदक है, रैदक ट्रिब्यूटरी है ब्रह्मपुत्रा की, ठीक है, Raidak is a tributary of Brahmaputra, एकदम याद कर लीजिए, ठीक है। वैसे वैसा की की इंफॉर्मेशन नहीं है, बट एक बार ऐसे मन में दोहराइए, रैदक ब्रह्मपुत्रा ट्रिब्यूटरी, रैदक ब्रह्मपुत्रा ट्रिब्यूटरी, रैदक ब्रह्मपुत्रा ट्रिब्यूटरी, ठीक है। तो रैदक अगर ब्रह्मपुत्रा में चला गया तो रिंद, सेन सागर और सिंध, यही हमारे पास ऑप्शन बचा, क्योंकि वन ऑप्शन खत्म हो गया। तो बी हमारे पास है two three and four only is the correct answer. Rind, Sen Sagar and Sindh, Rind और सिंध ये इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है, ठीक है। बाकी सेन सागर उतना इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी नहीं है, बट फिर भी अब याद कर लीजिए, रिंद, सेन सागर और Sindh, these are the tributaries of Yamuna. तो थर्टीन का right answer is option number B. दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। Consider the following statements regarding drainage pattern. तो ड्रेनेज पैटर्न के रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स यहाँ पर दिया हुआ है। तो rivers originating from the Amarkantak range are an example of centripetal drainage. देखिए मैं आपको बता देता हूँ पहले, सेंट्रीपिटल ड्रेनेज होता है एक ऐसा लेक जैसा रहता है, इधर से भी नदी इसमें आती है, इधर से भी नदी आती है, इधर से भी नदी आती है, हर एक जगह से नदी आकर के एक जगह पर मिल जाती है, उसको सेंट्रीपिटल ड्रेनेज बोलते हैं। दूसरा होता है एक माउंटेन जैसा, जहाँ से कि एक नदी इधर जाएगी, एक नदी इधर जाएगी, एक नदी इधर जाएगी, मतलब चारों दिशा में फैल जाएगी, इसको बोलते हैं रेडियल ड्रेनेज। तो अमरकंटक रेंज में सेंट्रीपिटल ड्रेनेज नहीं होता है, अमरकंटक रेंज में होता है रेडियल ड्रेनेज, यानी वहाँ से नदियाँ निकलती है, हर डायरेक्शन में फैल जाती हैं। एग्जाम्पल, सोन नदी भी अमरकंटक प्लेटू से निकलती है और वो जाती है गंगा को मिलती है, ठीक है, यानी वो बन गई आपकी ईस्ट फ्लोइंग रिवर, ठीक है। और दूसरी नदी है नर्मदा नदी भी अमरकंटक प्लेटू से निकलती है, ठीक है, और वो आपकी जात बन जाती है west flowing river, west flowing river. तो पहला statement is incorrect. Second statement देखिए, rivers Narmada and Son flow in different directions despite the same source of origin, बिल्कुल यही तो अभी डिस्कस किया अपन ने। तो फोर्टीन का राइट आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन नंबर, अ, मतलब बी टू ओनली, ठीक है, option number B two only is the correct answer, क्योंकि फर्स्ट तो इनकरेक्ट है और यहाँ करेक्ट पूछ रहा है। अभी हम लोग को पहले देख लेना कि करेक्ट पूछ रहा है कि इनकरेक्ट, इसमें बार बार मैं अंत में कंफ्यूज हो जा रहा हूँ। खैर इसको देख लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ नदियाँ हैं, इसको नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में हम लोगों को अरेंज करना है दोस्तों, ठीक है। तो आइए इसको अरेंज करते हैं। सबसे पहले है यहाँ पर पेन गंगा, पेन्नेरू, तुंगभद्रा और मंजीरा। तो हम लोग को ये देखना होगा कि <coughs> ये हो गया आपका पेनिनसुलर इंडिया, ठीक है। पेनिनसुलर इंडिया की नदियां हैं मेन मेन, जो उसको मैं पहले ड्रॉ कर देता हूँ। ये है महानदी, फिर है गोदावरी, फिर है आपकी कृष्णा, फिर है पेन्नेरू यानी पेन्नर, ठीक है, फिर है कावेरी, फिर है वैगई, ठीक है। तो महानदी, गोदावरी, कृष्णा, पेन्नर और कावेरी, ये तो आपको पता चल गया। अब देखिए पेन गंगा जो है वो गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है, पेन गंगा गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है दोस्तों। तुंगभद्रा कृष्णा की ट्रिब्यूटरी है, तुंगभद्रा कृष्णा की ट्रिब्यूटरी है, और पेन्नेरू कृष्णा के नीचे आती है। तो हम लोग को ये तो पता चल गया कि सबसे पहले होगा पेन गंगा यानी वन, उसके बाद है कहीं ना कहीं पर थ्री, क्योंकि तुंगभद्रा है कृष्णा की ट्रिब्यूटरी, और उसके बाद कहीं ना कहीं होगा टू, ठीक है। अब आपको एक ध्यान में रखना है मंजीरा, मंजीरा किसकी ट्रिब्यूटरी है, तो चलिए वन थ्री टू के आधार पर हम लोग देखते हैं। वन थ्री टू तो यहाँ पर सभी का है, ठीक है। और ये मंजीरा भी दोस्तों, ये भी गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। तो इतना फिक्स है कि थ्री और टू के पहले आएगा फोर, थ्री और टू के पहले आएगा फोर। तो हम लोग को देखना है वन फोर थ्री टू या फोर वन थ्री टू, ऐसा कोई ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो फिफ्टींथ का राइट आंसर इसको आप लोग देख लीजिएगा, ये वन फोर थ्री टू या फोर वन थ्री टू, ऐसा इसका राइट आंसर होना चाहिए। नहीं, इसका आंसर हो जाएगा वन फोर थ्री टू दोस्तों, ठीक है, मैं समझ गया। देखिए पेन गंगा ऊपर से आती है लेकिन मंजीरा नीचे से जाती है गोदावरी में। तो अब हम लोग को नॉर्थ टू साउथ अरेंज करना है, तो ठीक है, पेन गंगा ऊपर से आई, फिर मंजीरा नीचे से गई गोदावरी में, फिर कृष्णा की ट्रिब्यूटरी हो गई तुंगभद्रा, तो वो उसके बाद में आ गई, और उसके बाद आ गई आपकी पेन्नर रिवर, ठीक है। तो ये आपको मैप एकदम ध्यान में रहना चाहिए दोस्तों, तब जा करके आप कहीं ना कहीं इसको आंसर कर पाएंगे, ठीक है। और right bank tributary, left bank tributary भी आपको याद रहना चाहिए। तो इसका आंसर हो गया one four three two, option number B is the correct answer.
देखिए यहाँ गलत क्वेश्चन का आंसर दिया है, अच्छा छोड़िए हटाइए। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं दोस्तों। With reference to river Tapi consider the following statements. ठीक है, रिवर तापी से रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं। It originates from the Amarkantak plateau. तो मैंने आपको पहले ही बताया कि रिवर तापी ओरिजिनेट करती है बैतूल एमपी में, ना कि अमरकंटक प्लेटू में। तो पहला तो हो गया आपका गलत। ठीक है, फिर देखिए Purna and Panjhra are important tributaries of river Tapi. देखिए वैसे तो ये सब आप शायद ना भी याद रखें, बट एक बार कम से कम जैसे कोई भी नदी है तो उसका नदी और उसका खूब सारा ट्रिब्यूटरीज लिख लीजिए, और नदी पर का नाम पढ़िए और उसकी ट्रिब्यूटरीज का नाम ऐसे चार पांच बार ऐसे रट्टा टाइप का मार लीजिए, तो आपको याद रख जाएगा कि हाँ पूर्णा, पांझरा, गिरना, मोहना, सिपना, ये सब जो है तापी की ट्रिब्यूटरीज हैं। ठीक है, तो सेकेंड is right. फिर देखिए it flows through a rift valley, बिल्कुल सही बात है, एक विंध्या रेंज है, फिर सतपुड़ा रेंज है, इसके बीच से फ्लो करती है नर्मदा, और सतपुड़ा के नीचे से फ्लो करती है तापी, तो ये रिफ्ट वैली से फ्लो करती है। तो ये तो आपका क्या हो गया, करेक्ट हो गया। फिर देखिए it flow flows exclusively in Madhya Pradesh and Gujarat. नहीं दोस्तों, ये महाराष्ट्र में भी फ्लो करती है, तापी महाराष्ट्र में भी फ्लो करती है। तो फोर्थ आपका हो गया इन इनकरेक्ट। तो राइट आंसर क्या हो गया सेवनटीन्थ का option number C, two and three only is the correct answer. आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं। देखिए मैं आपको एक्सप्लेनेशंस बहुत ज़्यादा पे फोकस नहीं कर रहा हूँ पढ़ने के लिए, क्योंकि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैप के थ्रू मैं ही आपको एक्सप्लेन कर दूँ ताकि आपके दिमाग में वो सेट हो जाए। आइए देखते हैं which of the following is are the left tributaries of Indus. पहले आप समझ लीजिए लेफ्ट ट्रिब्यूटरीज कहेंगे किसको और राइट ट्रिब्यूटरीज किसको कहेंगे। जैसे इंडस आपकी निकली मानसरोवर लेक के पास से इंडिया में एंटर की और ऐसे ऐसे ये फ्लो कर रही है, ठीक है। फिर गिलगित बाल्टिस्तान के पास से ऐसे मुड़ करके ये फिर नामचा बरुआ के पास से इधर पाकिस्तान की तरफ चले जाएगी, ठीक है। तो ये नदी ऐसे फ्लो कर रही है, तो ये नदी ऐसे फ्लो कर रही है, तो जिस साइड फ्लो कर रही है उस साइड अपना फेस कर लीजिए, ठीक है। तो आपकी हाथ ये हो गया आपकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी और ये साइड हो गया आपका राइट बैंक ट्रिब्यूटरी, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि राइट बैंक ट्रिब्यूटरी में है आपकी नुब्रा, नुब्रा, श्योक और गिलगित नदी जो है वो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। नुब्रा, श्योक और गिलगित ये सब राइट बैंक ट्रिब्यूटरी, बाकी सारी जो है आपकी जो है लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज है दोस्तों, क्योंकि बाकी सारी आपकी इधर से आ, आ रही हैं, लेफ्ट बैंक से आ रही हैं। तो श्योक नहीं है, श्योक तो मैंने आपको बता दिया, नुब्रा, श्योक और गिलगित नदी जो है वो इंडस की राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हो गई, ठीक है। और लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हो गई जंस्कर, चेनाब, इसके अलावा देखिए झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलुज, ये सब इसी क्या हो गई राइट बैंक ट्रिब्यूटरी ट्रिब्यूटरी हो गई, जिसको पंचनद बोला जाता है, ठीक है। और जंस्कर भी एक इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है जिसको जनरली लोग मिस कर देते हैं।
ठीक है। और जंस्कर को कई लोग मिस करके फिर इसके साथ मिला देंगे, यानी नुब्रा, श्योक, गिलगित इन सब के साथ मिला देंगे, but that is not right. Zanskar is also one of the right bank tributary of Indus. तो एटीन्थ का राइट आंसर क्या हो गया आपका? Option number B, two and three only. आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं। Arrange the following left bank tributaries of Ganga from west to east. ठीक है, देखिए ये सारे क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं और इसी तरीके से मैप बना करके आपको याद भी रखना है। जब गंगा नदी निकल गई आपकी, एक तो तरफ से तो आई भागीरथी, एक तरफ से अल-, अल-, अलकनंदा, फिर यहाँ देवप्रयाग में दोनों मिल गई, अब बन गई है गंगा, फिर ये कुछ देर तक ऐसे चलती है, फिर ऐसे चलती है, फिर ऐसे चलती है, ये इसका हो गया फ्लो। अब इसमें कुछ है, नदियाँ आकर के मिलना शुरू करती हैं। देखिए ये नदी का फ्लो है, तो ये नदी का फ्लो है तो इस साइड हो जाएगी इसकी राइट बैंक और इस साइड हो जाएगी इसकी लेफ्ट बैंक, ये ध्यान में रखिएगा। इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है यमुना, सोन, ठीक है, दामोदर। हालाँकि दामोदर गंगा नदी की ट्रिब्यूटरी नहीं है, क-, ना, दामोदर है हुगली नदी की ट्रिब्यूटरी, क्योंकि यहाँ से मुड़ने के बाद इसको हुगली बोलते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा। अब लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज को अरेंज करना है दोस्तों, तो आप ध्यान में रखिए, सबसे पहले इससे मिलेगी रामगंगा, फिर मिलेगी गोमती, फिर मिलेगी घाघरा, फिर मिलेगी गंडक, फिर मिलेगी कोसी। रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी। रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी। तो इस तरह से आपको याद रखना है। सबसे पहले मिलेगी थ्री रामगंगा, फिर टू गोमती, फिर घाघरा फोर, फिर Gandak one. Three two four one will be the right answer. Option हो जाएगा C, three two four one is the correct answer. बाकी सभी शहरों के बारे में आपको थोड़ा थोड़ा जानना चाहिए, ठीक है। जैसे रामगंगा और ग-, गंगा जहाँ पर मिलेगी उस जगह का नाम है कन्नौज यानी कानपुर, ठीक है। फिर आपका रामगंगा के बाद है गोमती। गोमती जो नदी है उसके ऊपर बना हुआ है, मतलब बसाया गया है लखनऊ नाम का शहर, लखनऊ शहर, ठीक है। उसके बाद रामगंगा, गोमती, फिर घाघरा। घाघरा नदी पर, अ, ठीक है, घाघरा नदी से मिलती है सरयू नदी, ये ध्यान में आप रखिएगा। घाघरा नदी से मिलती है सरयू नदी और सरयू नदी के तट पर बसा है अयोध्या यानी फैजाबाद, ठीक है। फिर, फिर, ये हो गया आपका, अ, घाघरा, फिर हो गया गंडक। गंडक और गंडक गंगा से मिलती है दोस्तों, गंडक और कोसी दोनों गंगा से मिलती है बिहार में, ठीक है। और ये तीनों नदियां मिल रही हैं यूपी में, ये ध्यान में रखिएगा। और गंडक और कोसी अपने, अ, मतलब पाथ को बहुत चेंज करते हैं, जिससे वहां पर खूब सारा बाढ़ वगैरह भी आता है दोस्तों, ठीक है। तो ये हो गया नाइनटीन्थ का C is the right answer. एकदम मैप के थ्रू इसको याद रखिए।
देखिए, which of the following are the characteristics of the peninsular drainage system. Peninsular drainage system की कैरेक्टरिस्टिक्स पूछी जा रही है। पेनिनसुलर Drainage System दोस्तों होती है सेनाइल टोपोग्राफी। सेनाइल यानी बहुत ओल्ड टोपोग्राफी है वो। आपको पता है कि जो पेनिनसुलर इंडिया है वो बहुत ही स्टेबल सिस्टम है क्योंकि वो बहुत पुराना सिस्टम है, ठीक है, तो इसको बोलते हैं सेनाइल टोपोग्राफी। फिर देखिए एंटीसीडेंट ड्रेनेज नहीं होगा। एंटीसीडेंट ड्रेनेज मैंने आपको बोला कहाँ पर होगा, हिमालयन रिवर में होगा, ठीक है। फिर देखिए तो टू तो इसका होगा नहीं। फिर देखिए फ्लो थ्रू सैलो वैलीज, बिल्कुल जो पेनिनसुलर रिवर होती है वो शैलो वैली से फ्लो करती है, ठीक है, और जो हिमालयन जो रिवर्स होती हैं वो डीप वैली से फ्लो करती हैं, डीप वैली से, शैलो वैली या यू शेप वैली भी इसको बोल सकते हैं, और डीप वैली से हिमालयन रिवर्स फ्लो करती हैं जिसको वी शेप वैली भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो गया आपका, one and three is the correct answer, option number A is the right one, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं दोस्तों। With reference to the peninsular drainage system which of the statements are correct. तो जो पेनिनसुलर Drainage System है उनके रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट्स दिया हुआ है, आपसे पूछ रहा है कि इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, ठीक है। तो बोल रहा है Godavari is one of the largest peninsular river systems, बिल्कुल सही बात है, गोदावरी को इसलिए दक्षिण गंगा भी बोला जाता है। गोदावरी की जो ट्रिब्यूटरीज है वो है, वो रन करती है महाराष्ट्र, एमपी, उड़ीसा, हाँ तो सही बात है, ये भी ट्रेवल करती है महाराष्ट्र, एमपी, उड़ीसा और भी एक दो स्टेट से ट्रेवल करती है, जैसे छत्तीसगढ़, ठीक है, आंध्रा, ठीक है, इन सबसे भी ट्रेवल करते हैं। फिर देखिए its important tributaries are Penganga, Indravati and Koyna. देखिए कोयना दोस्तों, कोयना ट्रिब्यूटरी है कृष्णा रिवर की, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो थर्ड इज इनकरेक्ट। तो राइट आंसर क्या हो गया ट्वेंटी वन का A, one and two only. देखिए पेन गंग, पेन गंगा, इंद्रावती, प्राणहिता और मंजीरा, ये सब तो गोदावरी की ट्रिब्यूटरीज हैं, लेकिन जो कोयना है वो गोदावरी की ट्रिब्यूटरी नहीं है, वो कृष्णा की ट्रिब्यूटरी, इसलिए वो आपका स्टेटमेंट गलत हो गया था। अरे दोस्तों क्वेश्चन नंबर, अ, ट्वेंटी टू देखते हैं।
नर्मदा अमरकंटक प्लेटू, नदियां दी हुई हैं और उनके ओरिजिन की बात की जा रही है। तो नर्मदा तो बिल्कुल सही बात है, अमरकंटक प्लेटू से ही इसका ओरिजिन है, पहला है बिल्कुल आपका करेक्ट। फिर देखिए दूसरा देखिए गोदावरी, गोदावरी में लिखा हुआ सह्याद्री प्लेटू। दोस्तों देखिए गोदावरी जो है वो त्र्यंबकेश्वर प्लेटू, ये आपका नासिक के पास से इसका ओरिजिन है, गोदावरी त्र्यंबकेश्वर प्लेटू नासिक। और कृष्णा जो है वो है सह्याद्री हिल्स, ठीक है, जिसको एग्जैक्टली अगर नाम बोला जाए तो उसको महाबलेश्वर बोलते हैं, जहाँ से कृष्णा ओरिजिनेट करती है, ठीक है। बाकी कावेरी जो है वो ताल कावेरी, ब्रह्मगिरी या कुर्ग बोलते हैं, वहीं से ये ओरिजिनेट होती है। तो फोर्थ तो करेक्ट है, कावेरी, ताल कावेरी, ब्रह्मगिरी, कर्नाटका, बस इतना याद याद रखिए आप, ठीक है। तो टू और थ्री यहाँ पर इनकरेक्टली मैच है दोस्तों। नर्मदा का अमरकंटक प्लेटू सही है, कावेरी का ब्रह्मगिरी हिल सही है, कृष्णा का होना चाहिए था सह्याद्री हिल्स या फिर महाबलेश्वर, और गोदावरी का होना चाहिए त्र्यंबकेश्वर प्लेटू या फिर नासिक। तो ये टू और थ्री इनकरेक्टली मैच्ड है। तो ट्वेंटी टू का राइट आंसर हो जाएगा option number C, two and three only. देखिए with reference to the geography of India which of the following are the west flowing rivers. पहली बात तो जान लीजिए महानदी तो नहीं है, महानदी है ईस्ट फ्लोइंग रिवर, ठीक है। बाकी किसी के भी बारे में आपको ज़्यादा नहीं पता होगा, तो पेरियार के बारे में आपको पता होगा कि ये एक वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, ठीक है। बाकी एक और जान जाइए दोस्तों, ये काली नदी, काली नदी भी कर्नाटका की है और ये भी ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। वो मैंने ड्रेनेज ड्रेनेज पैटर्न बनाया था ना, ड्रेनेज डिवाइड, ठीक है। तो इसके इधर जो जो निकलेगी, तो काली नदी निकलती है कर्नाटका में, तो ये किधर जाएगी, ईस्ट में जाएगी। फिर आपकी पेरियार निकलती है केरला में, ये भी ईस्ट में जाएगी, ठीक है। महानदी तो उड़ीसा, ये तो इधर ही जाएगी, ठीक है। बाकी पलार नदी दोस्तों तमिलनाडु की नदी है और ये भी वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना है, देखिए यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, लेकिन आपको ये ध्यान में रखना है कि काली नदी and Periyar they are east flowing river, सॉरी ईस्ट फ्लोइंग रिवर नहीं, they are the west flowing river. Arabian Sea की तरफ जा रही है तो they are the west flowing rivers. बाकी Mahanadi is an east flowing river, Palar is a river of Tamil Nadu, Palar Tamil Nadu, it is also east flowing river. ठीक है, तो 23 का राइट आंसर क्या हो गया, 1 एंड 2। यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिया हुआ है इसलिए उसके लिए सॉरी। है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं। Which of the following is are the reasons for lack of formation of delta by peninsular rivers falling into the Arabian Sea. तो देखिए पेनिनसुलर रिवर्स जो है वो डेल्टा नहीं बनाती, उनका क्या-क्या कारण है। ठीक है, तो डेल्टा नहीं बनाने का क्या-क्या कारण है, तो पहले तो प्रेजेंस ऑफ हार्ड रॉक्स, जो हार्ड रॉक्स हैं, क्योंकि आपको पता है कि, अ, जो साउथ इंडिया पेनिनसुलर प्लेटू के जो रॉक्स हैं वो हैं हार्ड रॉक्स। ठीक है, और जो गंगा के, अ, अ, ओरिजिन का जो रिवर है, यानी हिमालयन जो, अ, रॉक्स हैं वो है आपके सेडिमेंट्री नेचर के, तो उनको वेदरिंग करना, इरोजन करना इजी है, लेकिन ये जो हार्ड रॉक्स है इनका वेदरिंग इरोजन इजी नहीं है। तो ये भी एक रीजन है कि डेल्टा नहीं बनाते। डेल्टा बनाने के लिए क्या चाहिए आपको, खूब सारा एलुवियम चाहिए। एलुवियम कैसे बनेगा, पत्थर को काटते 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 बनेगा। तो नदी अगर हार्ड रॉक्स को काट ही नहीं पाएगी तो एलुवियम बनेगा ही नहीं, तो डेल्टा भी नहीं बनेगा। तो वन इज राइट। फिर देखिए प्रेजेंस ऑफ स्टीप स्लोप्स, बिल्कुल सही बात है। देखिए नदी धीरे धीरे फ्लो करेगी तब तो वो चलो सेडिमेंट्स को ले, लेके भी जाएगी। स्टीप स्लोप पर वो क्या होगी, एक तो हार्ड रॉक है और उसके थ्रू स्टीप स्लोप, तुरंत नदी का ओरिजिन हो और तुरंत वो जाकर के सागर में मिल गई, तो उस कारण से भी ये डेल्टा नहीं बना पाती है। फिर देखिए फ्लोइंग थ्रू फॉल्ट्स, क्योंकि प्री डिफाइंड पाथ रहता है दोस्तों, जब तक उनको इधर उधर इधर उधर इधर उधर ऐसे ऐसे घूमने का मौका नहीं मिलेगा तब तक वो अपने आसपास से सेडिमेंट्स नहीं उठा पाएंगे। ठीक है, लेकिन ये जब प्री डिफाइंड फॉल्ट से जब वो फ्लो करेंगे, जैसे नर्मदा जो है वो विंध्या और सतपुरा के बीच में फ्लो करता है, तापी जो है सतपुरा के नीचे भी वो भी एक रिफ्ट वैली से फ्लो करती है। ठीक है, तो उनको भी डेल्टा बनाने के लिए ऑप्शन ही नहीं मिलेगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ट्वेंटी फोर्थ का बी हो गया दोस्तों right answer, 1 2 and 3, all to all इसका करेक्ट आंसर है। देखिए इसमें पूछा जा रहा है which of the following are the projects on river Chenab, यानी चेनाब नदी पर इनमें से कौन कौन सा प्रोजेक्ट बना हुआ है। देखिए हालांकि ये तो स्टैटिक नॉलेज हो गया, लेकिन करंट अफेयर से भी इसको आपको अपडेट करना होगा। अपडेट वैसे स्पेशली मत करिएगा, बट जब भी मैगजीन में आएगा तो जैसे चेनाब नदी पर और कौन कौन सा नया प्रोजेक्ट बन रहा है ये ध्यान में रखना है आपको। बट ठीक है, आपको ये पता होना चाहिए कि जो तुलबुल जो प्रोजेक्ट है it is on Jhelum river, ठीक है, Tulbul project is on Jhelum river. बाकी बगलिहार, दुलहस्ती, सलाल, ये एल होगा Salal, all these are on Chenab rivers. ठीक है, Baglihar project is on Chenab river, Dulhasti Chenab river, Salal project Chenab river. तो वन टू एंड थ्री इसका हो जाएगा दोस्तों करेक्ट आंसर। ट्वेंटी फाइव का option number C, one two and three is correct answer. Projects on Chenab, Baglihar project, Dulhasti project, Salal project. Projects on Chenab, Baglihar project, Dulhasti project, Salal project. Project on Jhelum, Tulbul. ठीक है, आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखते हैं। देखिए यहाँ लूनी नदी की बात की जा रही है। लूनी नदी आपको पता होना चाहिए कि राजस्थान की एक नदी है। इनफैक्ट ये वेस्टर्न राजस्थान की लार्जेस्ट नदी है। ठीक है, तो ये बोल रहा है it is the largest river system of Rajasthan. तो ठीक है, इसको करेक्ट मान लेते हैं। And it originates near Pushkar and the entire river, entire river system is ephemeral. देखिए एक होता है पेरिनियल, एक हो गया सीजनल और एक हो गया एफेमरल। पेरेनियल तो सालों भर फ्लो करेगी, लगभग कांस्टेंट, लगभग कांस्टेंट उसमें फ्लो होगा सालों भर। सीजनल सालों भर फ्लो करेगी, लेकिन इसमें रे, रेनी सीजन में इसका फ्लो तेज होगा और बाकी सीजन में इसका फ्लो कम होगा। और एफेमरल जो है वो ओनली रेनी सीजन में कुछ दिनों तक फ्लो करेंगी, बाकी सीजन में ये दिखाई ही नहीं देंगे, मतलब वो नदी ही गायब हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरह से आपको याद रखना है। तो हाँ, ये बिल्कुल एक एफेमरल रिवर है, रिवर है और इसका ओरिजिन जो है वो पुष्कर के पास होता है। पुष्कर के पास आपको पता होगा एक मेला भी लगता है। ठीक है, और पुष्कर में कौन से भगवान की पूजा होती है वो आपको क्वेश्चन में बताना है। ठीक है, तो एनीवेज दोस्तों, तो यहाँ पर राइट आंसर हो गया क्या इसका, option number C, both one and two. Correct answer पूछा जा रहा है इसलिए both one and two is the right answer. यहाँ डी बोल रहा है लेकिन ये आंसर सी होगा दोस्तों, आंसर will be सी। एक क्वेश्चन ट्वेंटी सेवेंथ देखते हैं। यहाँ पर ड्रेनेज पैटर्न के रिगार्डिंग इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स को आइडेंटिफाई करने के लिए बोला जा रहा है। पहला देखिए, the drainage pattern resembling the branches of tree is known as trellis. मैंने आपको बताया ब्रांचेज ऑफ ट्री के जैसा जो हो उसको बोलते हैं डेंड्राइटिक। जैसे पेड़ का एक ब्रांच है ये, फिर इससे एक निकला, फिर इससे ऐसे ऐसे निकला, फिर इससे ऐसे ऐसे निकला, तो इसको बोलते हैं डेंड्राइटिक पैटर्न, ना कि ट्रेलिस पैटर्न। तो पहला तो हो गया आपका इनकरेक्ट। दूसरा देखिए, when the primary tributaries of rivers flow parallel to each other and the secondary tributaries join them at right angles, the pattern is known as dendritic. नहीं, then pattern is known as trellis.
इसका भी पिक्चर आपको दिखा देता हूँ। देखिए वन इनकरेक्ट है, दूसरा भी इनकरेक्ट है। इसका प्राइमरी, ये एक नदी होगी, प्राइमरी ट्रिब्यूटरी लगभग लगभग इसके पैरेलल जा रही है, ठीक है, कभी ना कभी ये इसको मिल जाएगी, वो अलग बात है, बट ये लगभग लगभग पैरेलल जा रही है। और फिर जो सेकेंडरी ट्रिब्यूटरीज है वो इसको, यानी सेकेंडरी ट्रिब्यूटरी यानी कौन सी ट्रिब्यूटरीज की ट्रिब्यूटरीज, सेकेंडरी ट्रिब्यूटरीज इसको राइट एंगल पर कट कर रही हैं, तो इसको बोलते हैं ट्रेलिस पैटर्न, ठीक है। तो टू भी इनकरेक्ट हो गया दोस्तों। फिर थर्ड देखिए, when the rivers originate from a hill and flow in all directions the drainage pattern is radial, is known as radial या फिर सेंट्रीफ्यूगल, दोनों बोलते हैं इसको। और इसका एग्जाम्पल है आपका क्या, इसका एग्जाम्पल है अमरकंटक। अमरकंटक प्लेटू पर जो रिवर पैटर्न है, ड्रेनेज पैटर्न है, वो है रेडियल पैटर्न या फिर सेंट्रीफ्यूगल पैटर्न। ये आपका अमरकंटक पर, पर्वत है, एक तरफ निकलती है नर्मदा जो कि जाती है अरेबियन सी में, और एक तरफ निकलती है सोन जो कि गंगा नदी से मिलकर के आगे चलकर बे ऑफ बंगाल में मिल जाती है। Third is the correct one here, so that is the thing. Twenty seventh का right answer is option number C, three only. चलिए मैं डायग्राम से आपको समझा रहा हूँ ताकि आपको एक्सप्लेनेशन रीड करने की बहुत ज़्यादा जरूरत पड़े भी ना, और एक्सप्लेनेशन रीड करके आपको बहुत ज़्यादा नहीं समझाएगा जितना डायग्राम से समझ आएगा। एनीवेज क्वेश्चन ट्वेंटी एट देखते हैं दोस्तों, which of the following is are important pillars of the Namami Gange programme. तो इसमें तो सब कुछ हो जाएगा। सीवरेज ट्रीटमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल होगा नमामि गंगे। आपको पता होना चाहिए कि नमामि गंगे प्रोग्राम जो है वो national mission of clean Ganga, ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है। तो उसके तहत ये गंगा को क्लीन करने के लिए और गंगा को रिजुविनेट करने के लिए, गंगा के आसपास की इकोनॉमी को बढ़ावा देने के लिए, गंगा के आसपास की सिटीज़ में को इंडस्ट्रियलाइज करने के लिए प्लस सस्टेनेबल बनाने के लिए, ठीक है, ये प्रोजेक्ट चलाया गया है। गंगा के आसपास जो गांव है उनको ओडीएफ यानी ओपन डिफिकेशन फ्री बनाने के लिए, गंगा के आसपास की बायोडाइवर्सिटी को कन्वर कंजर्व करने के लिए, गंगा के आसपास रिवर फ्रंट डेवलपमेंट के लिए, ठीक है, जैसे वाराणसी में और भी बाकी जगह पर रिवर फ्रंट डेवलपमेंट के लिए, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए बहुत बृहद प्रोग्राम, बहुत ब्रॉड प्रोग्राम है दोस्तों। इतने ब्रॉड प्रोग्राम के बेसिकली सारे स्टेटमेंट हो जाएंगे। देखिए मैं आपको कोई टेक्निक नहीं बता रहा हूँ, बट ये तो सही होगा ना, सीवरेज ट्रीटमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ लगेगा ही, रिवर फ्रंट डेवलपमेंट होगा ही, बायोडाइवर्सिटी होगा ही, कन्वर्जन हो, कंजर्वेशन होगा ही। तो ट्वेंटी एट्थ का राइट आंसर होगा क्या आपका option number D, one two and three. तो देख लीजिए। आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन्थ देखते हैं दोस्तों।
बोल रहा है कि which of the following are an influence are छोड़िए, which of the following influence formation of delta, थोड़ा गलत ये था। जो इनमें से डेल्टा फॉर्मेशन को कौन कौन सी चीज़ें इन्फ्लुएंस करती हैं? तो देखिए क्लाइमेट कंडीशन से इसको इन्फ्लुएंस करेंगे क्या? बिल्कुल करेंगे, ठीक है। क्यों क्लाइमेट कंडीशन से इसको इन्फ्लुएंस करेंगे? जहाँ ज़्यादा रेनफॉल वगैरह होगा तो वहाँ पर क्या होगा, आसपास के एरिया से सेडिमेंट्स नदी में जाएंगी और वो नदी फिर उस सेडिमेंट को आगे बहा करके ले जाएगी। तो फर्स्ट इज करेक्ट। सेकंड देखिए sediment sources in the drainage basin, बिल्कुल सेडिमेंट ही तो चाहिए हम लोग को डेल्टा फॉर्मेशन के लिए। फिर देखिए टेक्टोनिक स्टेबिलिटी, ज़्यादा जो स्टेबल रीजन है वहाँ पर बहने वाली नदियाँ जो है डेल्टा नहीं बनाएंगी। जैसे कि पेनिनसुलर प्लेटू की जो नदियाँ हैं वो डेल्टा नहीं बनाती हैं क्योंकि पेनिनसुलर प्लेटू जो है टेक्टोनिकली स्टेबल रीजन है, ठीक है। फिर देखिए river slope and flooding characteristics, बिल्कुल इसके आधार पर भी आपका ये डिसाइड होगा कि ये डेल्टा बनाएगा या एस्टुअरी बनाएगा। तो राइट आंसर क्या होगा ट्वेंटी नाइन्थ का? D, all of the above is the correct answer, ठीक है। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं। With reference to the places and the confluence of rivers which of the following pairs is incorrect. तो देखिए यहाँ अलकनंदा और भागीरथी जहाँ पर मिलती है उसको देवप्रयाग बोलते हैं। हाँ बिल्कुल बोलते हैं। देखिए मैं आपको पूरा डायग्राम ही फिर से बना देता हूँ। ये निकली भागीरथी, निकली भागीरथी नदी निकली कहाँ से? गंगोत्री ग्लेशियर से। फिर अलकनंदा निकली, अलकनंदा निकली बद्रीनाथ से, बद्रीनाथ से। फिर इसमें मिली सबसे पहले धौली गंगा, धौली गंगा निकली, मिली कहाँ पर? धौली गंगा का ही एक नाम है, पहले याद रखिए विष्णु गंगा भी, ठीक है। विष्णु गंगा या धौली गंगा ये मिलेगी आपकी विष्णु प्रयाग में, और या फिर इसको जोशी मठ भी बोलेंगे, ऐसे याद रखिएगा। विष्णु गंगा, धौली गंगा, विष्णु प्रयाग, जोशी, जोशी मठ, ये चारों एक ही जगह के हो गए, ठीक है। ये दो नदी हो गए और दो इनके प्लेसेस के नाम हो गए, दोनों नदी एक ही है, बस याद रखिए नाम अलग अलग है, ठीक है। इसके बाद तो देखिए धौली गंगा और अलकनंदा कहाँ पर मिल रही है? विष्णु प्रयाग में, तो सी भी सही है। फिर देखिए उसके बाद मिलेगी इसमें पिंडर गंगा, पिंडर मिलेगी कहाँ पर? पिंडर मिलेगी कर्णप्रयाग में, ठीक है। फिर इसमें मिलेगी मंदाकिनी, तो पिंडर मिलेगी कर्णप्रयाग में। अब यहाँ कर्णप्रयाग में क्या बोल रहा है? नंदन मिला, नंदन नंदन कुछ नहीं मिल रहा है। कर्णप्रयाग पर अलकनंदा से मिलेगी पिंडर, तो डी हो गया आपका इनकरेक्ट। बाकी अलकनंदा और मंदाकिनी जहां पर मिलती है उसको रुद्रप्रयाग बोलते हैं, तो बिल्कुल सही बात है। फिर मिलती है इससे मंदाकिनी, कहाँ पर मिलती है मंदाकिनी? मंदाकिनी जिसका कि नाम काली गंगा भी है, और ये मिलती है आपकी रुद्रप्रयाग में। इसको मैप पे अच्छे से दोस्तों जो जो मैंने शॉर्ट में लिखा ना अच्छे से बना करके उसको तो रट लीजिए, ठीक है।
तो देख लीजिए। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 31 देखते हैं। Which of the following rivers are an example of arcuate delta. तो आर्कुएट डेल्टा का मैं बता दूं, दो तीन टाइप के डेल्टा होते हैं, ठीक है। Estuary delta, arcuate delta, finger delta. क्या होता है नहीं होता है ये तो देखिए कुछ चीज़ें मैं आपको समझा देता हूँ जो समझाने की होती है, कुछ चीज़ें बस आप क्या करो ना याद ही कर लो। तो जो आर्कुएट डेल्टा है उसका एग्जाम्पल है गंगा और नाइल। फिंगर डेल्टा का एग्जाम्पल हो गया आपका मिसिसिपी। एस्टुअरी डेल्टा का एग्जाम्पल हो गया जितने भी इंडिया में वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, यानी अरेबियन सी की तरफ जितने भी रिवर्स हो गए वो सारे हो गए एस्टुअरी डेल्टा के एग्जाम्पल, ठीक है। तो आर्कुएट डेल्टा का यहाँ पर एग्जाम्पल क्या हो गया, नाइल और गंगाज। मिसिसिपी इसका एग्जाम्पल नहीं होगा दोस्तों। तो राइट आंसर क्या हो गया, option number D, 1 and 2 only. आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, थर्टी टू देखते हैं। Which of the following rivers forms the estuarine delta. अब अगेन गंगा तो एस्टुराइन डेल्टा फॉर्म नहीं करेगी क्योंकि ये कौन सी डेल्टा बनाती है, आर्कुएट डेल्टा। गंगा और नाइल, नाइल क्या बनाती है, आर्कुएट डेल्टा बनाती है, ठीक है। और देखिए ओब नदी जो है ये आपकी बनाएगी एस्टुराइन डेल्टा, और, और अमेजोन नदी भी जो है वो भी आपकी बनाएगी एस्टुराइन डेल्टा, ठीक है। इसको याद रख लीजिए। अब इसका मैं आपको क्या तरीका बताऊं, कोई और तरीका नहीं है, ठीक है। एस्टुराइन डेल्टा का नहीं भी याद रहा तो कोई बात नहीं, ये उतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। बट अगर यही एग्जैक्टली आ जाता है कि ओब नदी की डेल्टा कैसी है तो एस्टुराइन डेल्टा आपको पता होना चाहिए। आपने बुक में पढ़ा हुआ ना पढ़ा हो या MCQ क्वेश्चन में आपने इसको सॉल्व किया कि ओब नदी फॉर्म करती है एस्टुराइन डेल्टा, अमेजन नदी फॉर्म करती है एस्टुराइन डेल्टा, ठीक है। गंगा नदी फॉर्म करती है, नाइल नदी फॉर्म करती है आर्कुएट डेल्टा, मिसिसिपी नदी फॉर्म करती है फिंगर डेल्टा। तो कम से कम इस इतने इन्फॉर्मेशन से अगर क्वेश्चन आता है तो that should not be wrong, ठीक है। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी थर्ड देखते हैं। Recently the cabinet has given nod to the first project under the national perspective plan for interlinking of rivers. It envisages transferring water from. तो जो फर्स्ट फेज है दोस्तों इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स, उसमें केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट पर काम किया जा रहा है। केन और बेतवा ये दोनों आपकी एमपी में फ्लो करती है, ठीक है। और ये आपका चंबल, सिंध, बेतवा, केन, ये आपको पता है ये सारी किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, ये सारी ट्रिब्यूटरीज हैं यमुना नदी की, और इसी ऑर्डर में है west to east, Chambal, Sindh, Betwa, Ken. तो Ken to Betwa, Ken Betwa link project, इस पर सबसे पहले काम किया जा रहा है इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स वाले प्रोजेक्ट में। तो थर्टी थर्ड का राइट आंसर हो गया option number C, Ken to Betwa.
तो देख लीजिए, कुछ है नहीं वैसे। दोस्तों इसी के साथ हमारा ये सेशन कंप्लीट होता है। थोड़ा सा सेशन लंबा था, अगर आपने पूरा अटेंड किया है तो मैं सच्ची बता रहा हूँ कि आपके पास पेशेंस, परसिवरेंस और आ, वो सारे गुण हैं जो कि एक UPSC एस्पिरेंट में, एक सीरियस UPSC एस्पिरेंट में होने चाहिए। आप काफ़ी सफल होंगे। आप मेरे Telegram group C S C with Anand Mohan को भी ज्वाइन कर सकते हैं और इस सीरीज के साथ आप अटैच हो जाइए ताकि आपका Prelims क्लियर होने की संभावनाएं बढ़ जाएगी बढ़ जाएगी। चलिए, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।